आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Guys तो क्वेश्चन है हमारा calculate the correlation coefficient between X and Y and comment on their relationship. तो हमें ये एक डेटा दे रखा है और हमें क्या कैलकुलेट करना है, Correlation coefficient. एक्स और वाई गिवन है माइनस थ्री माइनस टू, पहले लिख लेते हैं, minus one one two and at last is three, और यहाँ पे nine four one one four nine. अब जब हमें एक्स बार निकालना होगा ना तो कैसे निकलेगा, सबको ना सम करना पड़ेगा और उसको डिवाइड करेंगे एक दो तीन चार पाँच छः, मतलब एन सिक्स है और बाकी इन सबको प्लस करेंगे तो हमारा निकल करके आएगा ज़ीरो। तो एक्स बार हो गया हमारा ज़ीरो। और वाई बार के लिए हमें वाई वाली लाइन मतलब सिग्मा वाई सबको प्लस करेंगे और डिवाइड कर देंगे सिक्स से, तो हमारा निकल करके आएगा फोर पॉइंट सिक्स सेवन। ठीक है, उसके बाद हम इस दोनों की मीन की वैल्यू से ना स्मॉल एक्स और स्मॉल वाई निकालेंगे। स्मॉल एक्स कैसे निकलता है, एक्स माइनस एक्स बार, और वाई कैसे निकलता है, स्मॉल वाई वाला, वाई माइनस वाई बार। तो निकालते जाएंगे, एक्स माइनस एक्स बार तो माइनस थ्री माइनस जीरो तो मतलब minus three, minus two minus zero minus two, ऐसे minus one one two and at last is three. ऐसे वाई भी निकल आएगा nine minus four point six seven तो four point three three minus zero point six seven minus three point six seven, फिर minus three point six seven minus zero point six seven, फिर फोर पॉइंट थ्री थ्री। ठीक है, फिर हम करेंगे एक्स का स्क्वायर, फिर वाई का स्क्वायर, फिर एक्स इंटू में वाई। इस एक्स का स्क्वायर करेंगे स्मॉल एक्स वाले का, तो एक्स स्क्वायर करेंगे तो nine four one one four and at last is nine. फिर वाई स्क्वायर, इसका स्क्वायर करेंगे तो eighteen point seventy five, zero point forty five, ठीक है, इसका स्क्वायर करेंगे तो फिर आएगा थर्टीन पॉइंट फोर्टी सेवन, फिर thirteen point forty seven, zero point forty five, फिर at last is eighteen point seventy five. ठीक है, फिर एक्स इंटू वाई करेंगे तो यहाँ लिखते जाएंगे, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो minus twelve point ninety nine, one point thirty four, three point sixty seven, minus three point sixty seven, minus one point three four, फिर ट्वेल्व पॉइंट नाइन्टी नाइन, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर और एक्स वाई वाली को ना प्लस कर देंगे। एक्स स्क्वायर को जब हम प्लस करेंगे तो हमारा निकल करके आएगा ट्वेंटी एट, वाई स्क्वायर को जब हम प्लस करेंगे तो निकल करके आएगा सिक्सटी फाइव पॉइंट थ्री फोर। फिर एक्स वाई जो हमने करा है इन सबको जब हम प्लस करेंगे तो हमारा निकल करके आएगा ज़ीरो। हमारा आर निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, सिग्मा एक्स वाई अपॉन में root of sigma x square into में सिग्मा वाई स्क्वायर, तो ज़ीरो अपॉन में रूट ऑफ ट्वेंटी एट इंटू में सिक्सटी फाइव पॉइंट थ्री फोर। तो साफ साफ किसी भी नंबर को अगर ज़ीरो से, मतलब कि ज़ीरो को किसी भी नंबर से अगर आप ऊपर न्यूमिनेटर में रखेंगे तो ज़ीरो ही हो जाएगा आंसर। तो मतलब CORRELATION कोफिशिएंट क्या हो गया, ज़ीरो। और हमें क्वेश्चन में पूछा गया है, हमें इसके रिलेशनशिप के ऊपर कमेंट करना है, मतलब कि रिले-, ज़ीरो अगर आर है तो इसका मतलब क्या हुआ कि there is no linear relationship between X and Y. ये बिटवीन है एक्स एंड वाई, मतलब कि अगर आर इक्वल टू ज़ीरो है, मतलब CORRELATION कोफिशिएंट ज़ीरो है, इसका मतलब हम एक्स और वाई के बीच में कोई भी लीनियर रिलेशनशिप नहीं है। तो ये था हमारा क्वेश्चन।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।